दीपक में जब आपके इस तरह से नाग बनता है तो ये बहुत ही शुभ होता है। कहते हैं कि नाग का छत्र बनना आपके घर में सुख संपत्ति लेकर आता है। इसको सभी मानते हैं कि जहाँ पर भी देवता विराजमान होगा वहाँ पर दो तरह के छत्र चढ़ाए जाते हैं, एक तो सोना या चांदी का, या स्वयं नाग देवता अपना छत्र बनाकर बैठ जाते हैं। तो धर्मशास्त्रों में शेषनाग को सबसे पहला नाग कहा गया है, या ये कह सकते हैं कि सबसे पहले वही पैदा हुए थे। शेषनाग का जन्म प्रजापति कश्यप की पत्नी कद्रू से हुआ था। वह नागों के कुनबे में सबसे पहले जन्मे थे और उन्हें कहा जाता है कि उनके 1000 फन हैं और उन्हें बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली कहा जाता है, इसलिए उन्हें अनंत भी कहा जाता है। अपनी माँ कद्रू का अनुचित आदेश उन्होंने कभी नहीं माना और अपनी माँ के कुछ विचारों से वो थोड़ा बहुत अवरोध करते थे, क्योंकि उनकी माँ कुछ चीज़ें बहुत ही गलत कहती थी, तो उन्होंने उन आदेश मानना बंद करके वो विष्णु भगवान के पास चले गए थे और उनकी तपस्या की थी। अब हम जो मनुष्य जाति हैं, हम पूजा करते हैं, हमारे दीपक पर कहीं ना कहीं नाग का फन बनता है, आकृति बनती है और कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि हमारी जो जोत का आकार है वो कई बार नीचे की तरफ झुक जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि हमारे यहाँ पर नाग को पितृ भी कहा जाता है, उन्हें भगवान का सबसे प्रिय सेवक कहा जाता है, क्योंकि शेषनाग की सैया पर ही भगवान विष्णु विराजमान हैं और कहा जाता है कि पृथ्वी भी उन पर विराजमान है। और शेषनाग सबसे बड़े पुत्र थे प्रजापति कश्यप के, जो पत्नी कद्रू से जो नागों की उत्पत्ति हुई, उनमें सबसे पहले शेषनाग का जन्म हुआ। वो नागों के राजा बने, पर उन्होंने भगवान विष्णु की सेवा की और कोई भी ऐसा अवतार नहीं होगा भगवान विष्णु का जिसमें साथ में शेषनाग जी ने अवतार नहीं लिया हो। ऐसे ही वो जो उनके छोटे भाई थे वासुकी, उन्होंने भी यही किया। वो शिव जी की आराधना करते थे और उन्होंने बहुत तपस्या कर कर शिव जी के साथ रहना शुरू किया, उनकी सेवा की। तो कहीं भी आप देखते हैं जो आपकी आकृति है, जैसे ये सामने आकृति है, देखो इस आकृति में भी आपको लगेगा कि छत्र बना हुआ है, फूल बना हुआ है, क्योंकि ये चीज़ें सारी की सारी हमारी भक्ति में विराजमान ऐसी चीज़ें हैं जो भगवान से जुड़ी होती हैं। कहा जाता है कि आप जब भी पूजा करते हैं, अगर आप पितरों की पूजा कर रहे हैं तो आपको महसूस होगा कि कोई सांप आपके पास बैठा है, या शिव जी की बहुत ज़्यादा जो पूजा कर लेते हैं उनको भी यही महसूस होता है। कई बार लोग डर भी जाते हैं क्योंकि उनको ऐसा महसूस होता है कि सचमुच कोई सांप आ गया है और वो उनको खा लेगा, तो ये डर भी उनके साथ रहता है। जैसे बहुत सारे दरबार में भी ऐसे व्यक्ति देखे हैं मैंने, वो बहुत सारा ओम नमः शिवाय महामृत्युंजय का जाप करते हैं, तो उसमें भी ऐसा ही हो जाता है। जैसे ये आकृति देखो, जैसे अंदर मणि के रूप में है, तो ये सारी की सारी आपकी जुड़ जाती हैं। भगवान के सेवक सबसे पहले आते हैं और जब भी ये आते हैं तो आपको आशीर्वाद प्रदान करते हैं। और सभी व्यक्तियों को नागों की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी हमारी कुंडली में ऐसे योग होते हैं जिससे आपके वो अच्छे हो जाते हैं। क्योंकि किसी भी ऐसी कुंडली नहीं होती जिसमें राहु केतु का प्रभाव कभी जीवन में ना आए। किसी का तो काल सर्प योग भी हो जाता है, तो किसी का बहुत सारे ऐसे योग होते हैं। पूरे परिवार में कोई एक व्यक्ति तो ऐसा होता ही है जिसके साथ कुछ ना कुछ ऐसा होता है। तो इसलिए इन चीज़ों को कम करने के लिए आपको पूजा करनी चाहिए। मकान बनाते हैं तो नाग नागिन का जोड़ा ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है इनके बिना ना तो कोई पूजा स्वीकार होती है, ना कोई नया कार्य होता है। ये हमारे सबसे ज़्यादा पृथ्वी पर इनका योगदान रहा है। और आप जितनी भी आकृतियाँ देखते हैं, उन आकृतियों में आप देखते हैं कि कुछ जो मणि का रूप दिखता है, बहुत सारे देवी देवताओं की सेवक के रूप में इन्होंने सेवा की है। अब आप माता रानी के दर्शन कर रहे हैं तो देखो, जब भी हम अपनी कुलदेवी की पूजा करते हैं वो सबसे श्रेष्ठ पूजा मानी जाती है। जो व्यक्ति ये कहता है ना मुझे किस चीज़ की पूजा करनी चाहिए, सबसे पहले हमें अपनी कुलदेवी की पूजा करनी चाहिए।
आपकी कुलदेवी कौन है ये आपको पता ज़रूर होना चाहिए। और अगर किसी की कुलदेवी माता काली है तो उन्हें माता काली की पूजा ज़रूर करनी चाहिए, डरना नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे ही आपको डरा देते हैं, वो नहीं डरना चाहिए। आपकी चाहे माता शाकुंभरी हो, पीताम्बरी या जो भी आपकी माता रानी है, माता काली का कोई भी रूप हो, माता काली हो, तो आपको उनकी पूजा निरंतर करनी चाहिए। इससे आपको बहुत लाभ मिलता है। और बहुत सुंदर आप माता रानी के दर्शन कर रहे हैं। बोलो जय माता रानी की। आप जब भी अपने दीपक में कुछ अलग सा महसूस करते हैं तो साथ में उनके संकेत भी आपको अलग से ज़रूर महसूस होते होंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि माँ को श्रृंगार चढ़ा रखा है, तो माँ को कभी भी नकली श्रृंगार नहीं चढ़ाना चाहिए। जैसे इन्होंने असली श्रृंगार चढ़ा रखा है, ऐसा चढ़ाओ। और ये आप स्वयं भी यूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने अपने घर में सुंदर सी माँ को साड़ी चढ़ाई, श्रृंगार चढ़ाया, आप उसका खुद भी यूज कर सकते हैं। माँ का आशीर्वाद उसमें आपको मिलेगा। यहाँ पर देखो जो ये आकृति, इस आकृति में आप देखोगे छोटे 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 आपको डॉट्स दिखाई देंगे। तो जब भी हम कलावा की जलाते हैं तो उस तरह की ज़्यादा बनती है और उसमें आकृति का भी एक रूप ज़रूर बनता है। तो यहाँ पर हम आपको एक ज़रूर बताना की कोशिश करते हैं कि आप कि जब भी आकृति में कुछ अलग बन रहा है या आपको शरीर में कुछ कंपन महसूस हो रहा है तो डरना नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज़ है, चाहे वो नेगेटिव है पॉजिटिव है, उसको ऊपर ज़रूर लाना है। बहुत सारे लोगों के साथ नेगेटिव चीज़ें होती हैं तो वो सोचते हैं नहीं हमारे अंदर पेशी आ जाएगी, हमको डर लगेगा। भाई अगर वो आपके शरीर में रहेगी तो आपका पूरा शरीर वो नष्ट कर देगी। इसलिए कहा जाता है कि आप उस चीज़ को जितना ऊपर आती है उसको आने दें। तो आपको बताया कि अगर आपके दीपक में जैसे नाग की आकृति बन रही है, तो जैसे अभी छोटे छोटे बने हुए हैं, तो कभी भी आप देखो नागों की आकृतियों में कुछ अलग प्रभाव ज़रूर दिखता है। और बहुत सारे जो नाग हैं जिनकी पूजा की जाती है, अनंत, आदिशेष, काश्यप, ये शेषनाग के नाम माने गए हैं। और इनमें बहुत सारे शेषनाग के साथ ही जैसे वासुकी, वासुकी का आपको पता है सबसे परम सेवक हैं भगवान शिव जी के। तक्षक, तक्षक के बारे में सभी जानते हैं, जिनके काल सर्प दोष योग होता है तो स्पेशल जाते हैं तक्षक जी का जो मंदिर है, क्योंकि अभी जो नागों के राजा हैं वो तक्षक हैं।
और उनकी सैया पर बैठे हैं शिवजी भगवान, माता पार्वती और गोदी में गणेश। उनकी पूजा होती है। साल में एक बार उनका मंदिर खुलता है और पूरे धूमधाम से पूजा होती है। कालिया के बारे में आपने देखा होगा, जब भगवान विष्णु ने कृष्ण अवतार लिया था तो उसमें जो नृत्य किया था तो कालिया के फन पर ही किया था। ऐसे ही शंख, महापद, पद, करकाकट, धनंजय आदि हैं। और ये नाम आपको ज़रूर बोलने भी चाहिए, सुनने भी चाहिए। इससे आपके घर में कोई भी समस्या है वो दूर होती है। क्योंकि आपका, मैंने पहले कहा ना कि कोई ना कोई आपके घर में ज़रूर दिक्कत होती है कि भाई कोई ना कोई आपके बच्चे के ग्रह खराब हो सकते हैं, राहु केतु खराब हो सकते हैं या कोई काल सर्प दोष हो सकता है। तो इनके नाम बोल से भी कहते हैं कि आपके ग्रह अनुकूल होते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। और आप हनुमान जी के दर्शन कर रहे हैं, जय बालाजी महाराज की। तो इसका प्रभाव आप धीरे धीरे, क्योंकि कोई चीज़ ऐसा नहीं है कि आप एक दिन किया और बार बार छोड़ देते हैं। खासकर सावन के महीने में अगर जो व्यक्ति वासुकी, तक्षक, कालिया, शेषनाग इनके नाम का भी जाप करता है तो उसके घर में कभी भी नाग दोष नहीं लगता है, पितर दोष भी ख़त्म होना शुरू हो जाता है। और कभी भी आप घर बनाएं या आपके बच्चे के पे कोई प्रभाव है तो नाग नागिन का जोड़ा आप दान करें, बहुत लाभ मिलेगा।